हेलो व्यूअर्स, ये video salaried income tax payers के एक कन्फ्यूज़न को दूर करने के पर्पज़ से बनाई गई है। कन्फ्यूज़न ये है कि new tax regime में NPS खाते में जमा अमाउंट पर टैक्स में छूट है या नहीं। इस बारे में रोज़ाना कर्मचारी साथियों के फ़ोन मैसेज आ रहे हैं और हम उनको क्लियर भी कर रहे हैं। कुछ अखबारों और सोशल मीडिया पर अलग अलग प्रकार की जानकारी इस बारे में शेयर की जा रही है। तो असल में नए टैक्स regime में NPS खाते में जमा राशि पर कोई छूट है या नहीं, और अगर है तो कितनी है, तो ये जान लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको हेल्पफुल लगे तो आगे मैक्सिमम शेयर ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो। तो आइए जानते हैं कि जिस छूट को लेकर आप लोग कंफ्यूज्ड हैं वो छूट मिलेगी या नहीं। देखिए, NPS खाते की जमा राशि पर आयकर में छूट के लिए इनकम टैक्स एक्ट में सेक्शन 80 CCD का प्रावधान है। सेक्शन 80 CCD के आगे पाँच सबसेक्शंस और हैं, one two three four five, लेकिन हम वर्किंग salaried एम्प्लॉयज़ के रेफरेंस के लिए केवल दो सेक्शंस 80 CCD 1 और 80 CCD 2, इन दो का ही जिक्र करेंगे। पहले बात करते हैं सेक्शन 80 CCD 1 की। 80 CCD 1 में employee का जो खुद का अमाउंट उसके NPS खाते में जमा होता है, जो उसकी सैलरी से डिडक्ट होता है टेन परसेंट, उस अमाउंट पर टैक्स में छूट मिलती है। गवर्नमेंट employee के लिए बेसिक पे का टेन परसेंट मैक्सिमम और प्राइवेट सेक्टर के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए ग्रॉस सैलरी का ट्वेंटी परसेंट मैक्सिमम तक इसकी लिमिट है। और इसके अलावा एक लिमिट और भी है, 80C के अंदर जो डेढ़ लाख की टोटल लिमिट आपकी रहती है, उस डेढ़ लाख के अंदर ही ये 80 CCD 1 की जो हमारी अमाउंट है, NPS खाते में जो हमारी खुद की अमाउंट जमा होती है employee की, वो डेढ़ लाख तक हम इसमें छूट में ले सकते हैं। अगर सेक्शन 80C में आपकी जो टोटल डिडक्शंस हैं वो डेढ़ लाख से ऊपर जाती हैं, एक्सीड करती हैं, तो NPS की जो आपकी सेल्फ का कंट्रीब्यूशन है उसका कुछ पार्ट हम सेक्शन 80 CCD 1B में भी ले सकते हैं। सेक्शन 80 CCD 1B जो है वो एक employee को पचास हज़ार तक का अमाउंट deduction के लिए अलाउ करता है। पचास हज़ार कौन सा अमाउंट? जो employee का खुद का शेयर टेन परसेंट के हिसाब से डिडक्ट होकर उसके NPS अकाउंट में जमा होता है, उसका पचास हज़ार रुपये तक का अमाउंट हम 80 CCD 1B section के तहत छूट ले सकते हैं। कुछ एम्प्लॉयज़ में और डी डी ओज़ में इस चीज़ को लेकर कन्फ्यूज़न भी हुआ करता था। इसके लिए हमने एक वीडियो और भी बनाई है जिसका, जिसमें क्लियर किया गया है कि क्या NPS खाते में जमा राशि को 80C में डेढ़ लाख तक और CCD 1B में अलग से पचास हज़ार ले सकते हैं या नहीं। इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने दे दिया है, कृपया आप उसको भी ज़रूर देखें।
अब हम बात करते हैं सेक्शन 80 CCD 2 की। 80 CCD 2 जो सेक्शन है, ये हमारे employer द्वारा हमारे NPS खाते में जमा की गई अमाउंट पर आयकर में छूट देता है। अगर employer केंद्र सरकार या राज्य सरकार है तो हमारी बेसिक पे का 14 परसेंट जो हमारे NPS खाते में जमा होता है वो टैक्स फ्री रहेगा और प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉयज़ के लिए ये लिमिट 10 परसेंट तक की है। ये प्रावधान ऐसा नहीं है कि केवल नए टैक्स रिजीम में ही रखा गया है, ये पहले से ही था। ओल्ड टैक्स रिजीम में भी इस चीज़ का प्रोविज़न है कि जो आपके employer ने या गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के रेफरेंस में बात करें तो सरकार ने जो आपका NPS अकाउंट में चौदह परसेंट शेयर अपनी तरफ से जमा किया है वो टोटली टैक्स फ्री है। तो यहाँ पे ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है कि सेक्शन 80 CCD 1 और 1B इन दोनों में तो employee का खुद का जो कंट्रीब्यूशन है उसके NPS अकाउंट में उस पर टैक्स में छूट मिलेगी और ये छूट केवल ओल्ड टैक्स रिजीम में ही अलाउड है। new टैक्स रिजीम में employee के खुद के कंट्रीब्यूशन पर कोई भी किसी भी प्रकार की छूट नहीं मिलेगी। इसके अलावा जो 80 CCD 2 के तहत छूट मिलती है वो employer द्वारा employee के अकाउंट में, NPS अकाउंट में जो पैसा जमा हुआ है उस पर छूट देता है और ये दोनों टैक्स रिजीम में है, ओल्ड में भी और new में भी। अब कुछ साथियों का सवाल ये भी हो सकता है कि अगर new regime में 80 CCD 2 के तहत छूट मिलती है तो उसे कहाँ माइनस करें। तो हम आपको बता दें कि employer या सरकार वाले जो कंट्रीब्यूशन का जो कंट्रीब्यूशन है उसको घटाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हमने उसे इनकम में ही ऐड नहीं किया। हाँ, अगर आप इसे अपनी सैलरी में जोड़ लेते हैं तो आप इसको 80 CCD 2 section के तहत घटा सकते हैं, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैथमेटिकली अगर हम बात करें तो plus x minus x equal to zero, मतलब आपको employer वाले कंट्रीब्यूशन को ना तो सैलरी में जोड़ना है और ना ही इसको कहीं घटाना है। तो ब्रीफ इस वीडियो का यही है कि अगर आप new टैक्स रिजीम के साथ जा रहे हैं तो आपको एज एन employee सिर्फ और सिर्फ पचास हज़ार रुपये स्टैंडर्ड deduction का ही बेनिफिट मिल सकता है। और एक एडिशनल चीज़ आपको और बता दें कि हैंडीकैप्ड employee अगर कोई है तो वो बत्तीस सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से टोटल अड़तीस हज़ार चार सौ रुपये पूरे साल की सेक्शन टेन के तहत कन्वेंस अलाउंस की exemption ज़रूर ले सकता है। इसके अलावा new टैक्स रिजीम में salaried एम्प्लॉयज़ के लिए, जो वर्किंग salaried एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए किसी भी प्रकार की कोई भी छूट नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ कि हमारी ये वीडियो आपके लिए बड़ी हेल्पफुल रहने वाली है। So thanks for watching and have a good day.